Hello students, welcome to Magnet Brains. हम जो अपनी बुक पढ़ रहे थे aroh, उसका गद्य खंड हम खत्म कर चुके हैं। गद्य खंड में हमने देखा, कहानियां देखी, यात्रा वृत्तांत देखे, संस्मरण देखे, शब्द चित्र देखे, रेखा चित्र देखे, बहुत तरीके की चीजें हमने उसके अंतर्गत देखी। अब हमारे पास पाठ 11 से शुरू होता है काव्य खंड। काव्य खंड के अंतर्गत हमारे दोहे, शब्द, पद, सवैये, गजल, चौपाइयां, कविताएं, बहुत कुछ आता है। तो एक एक करके हम बताएंगे आपको कि इस काव्य खंड के अंतर्गत क्या क्या है। तो काव्य खंड में जो हमारा पहला यानी कि बुक के हिसाब से जो हमारा 11वां अध्याय है वो है कबीर के पद, कबीर जी के पद। कबीर जी भक्तिकालीन युगी कवि माने जाते हैं और उनके जितनी भी रचनाएं हम देखते हैं वो भक्ति रस से ही, वो निर्गुण थे, मतलब किसी एक ईश्वर की भक्ति में नहीं विश्वास करते थे, वो निर्गुण उपासक थे। निर्गुण उपासक का मतलब होता है किसी एक में नहीं करना, जहां पर जिस भी धर्म में जिस भी ईश्वर में उन्हें अच्छाई दिखी उन्हें उन्हें उसी अच्छाई को अपनाया, धर्म को नहीं माना। तो इस तरीके से जो है उन्होंने बहुत सारे पदों और दोहों की रचना करी है। उनके दोहे और पद हमेशा कोई ना कोई शिक्षा हमें देते ही रहे हैं। तो यहाँ जो दो पद हमारे पास सामने उपस्थित किए गए हैं इस पाठ के अंतर्गत, ये भी इसी तरह की शिक्षा हमको दे रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि इन पाठ के अंतर हमारे पास क्या है। जो हम इस इनमें पदों को हम पहले आपको पढ़ के बताएंगे, फिर लाइन वाइज इसके अर्थ बताएंगे और फिर हम इसका भावार्थ, प्रसंग और भावार्थ दोनों ही करेंगे। चलिए देखते हैं इसमें। तो पहला पद हमारा है, हम तो एक एक करी जाना, दोई कहें तिही कौ दोजक जिन नाही पहचाना। एक ही पवन एक ही पानी एक ही ज्योति समाना, एक ही खाक गड़े सब भांडे एक ही कोरह समाना। जैसे बाढ़ी काष्ठ को काटे अग्नि न काटे कोई, सब घटी अंतर तू ही व्यापक धरे स्वरूप सोही। माया देख के जगत लुभाना कहे रहे नर गरबाना, निर्भय भया कछु नहीं व्यापे कहे कबीर दीवाना। तो ये इस तरीके से हमने पढ़ा। अब इसको हम लाइन वाइज समझाएंगे कि इनका अर्थ आपके पास में क्या है। जैसे पहला है, हम तो एक एक करी जाना। तो कबीर दास जी कहते हैं हमने एक एक करके पूरे संसार को ही जान लिया है। अब यहाँ पर एक एक करके जानने का अर्थ है कि यहाँ पर सभी धर्मों को एक एक करके हमने समझ लिया है। जितने भी धर्म हैं सभी के अंदर हर किसी की शिक्षाएं, पूजे के पूजा करने का तरीका, वंदना करने का तरीका सबका अलग अलग होता है। तो वो यही कह रहे हैं हमने एक एक करके इस पूरे विश्व में जितना भी सब कुछ है वो सब जान लिया। अब सब कुछ का मतलब है सभी धर्मों को जान और पहचान लिया है।
दोई कहें तिही को दोजक जिन नाही पहचाना। तो सभी यहाँ मनुष्य क्या कहते हैं कि आप जो हैं एक दो नहीं बहुत सारे हैं। मतलब क्या कहते हैं, दो ही कहें तिही को, मतलब आप यहाँ पर ईश्वर को कोई एक नहीं बोलता, कोई दो बोलता है, कोई तीन बोलता है, कोई बहुत सारे बोलता है। तो ऐसे मनुष्य जो हैं वो दोजग को पहचानते हैं, अर्थात मतलब नरक को पहचानने लगते हैं। जिन ना ही पहचाना, जो ईश्वर के एक रूप को नहीं पहचान पाते और ईश्वर को कई रूपों में बांटते हैं, ऐसे मनुष्य दोजग यानी कि नरक के प्रतिभागी होते हैं। एक ही पवन एक ही पानी एक ही जोत समाना। जिस प्रकार एक ही पवन आपने बनाई है, आपने एक ही पवन एक ही पानी और एक ही ज्योति अर्थात एक ही सूरज बनाया जिससे हम सभी को रोशनी मिलती है। और जिस प्रकार एक ही खाक गणे सब भांडे एक ही कोरा समाना, और जिस प्रकार कुम्हार, कुम्हार जो है एक ही कुम्हार अलग-अलग तरह के बर्तन घड़ता है, उसी ही तरीके से आपने भी क्या किया है, आप एक कुम्हार की भांति हैं और आपने हम सभी की गणना करी है। तो जब एक ही आप हैं तो आपने एक ही हम मनुष्यों की गणना करी, आपने एक ही पवन बनाई, आपने एक ही पानी बनाया और एक ही ज्योति अर्थात सूरज भी बनाया, उस सभी से हम सबको रोशनी मिलती है। और आपने उसी एक कुम्हार की भांति हम सबकी भी अलग-अलग तरीके से गणना करी है। जैसे बाढ़ी काष्ठ की काटे अग, काटे अग्नि न काटे कोय। अब दूसरे आगे समझाते हैं कि जिस प्रकार लकड़ी की का, लकड़ी होती है, लकड़ी का जो घट होता है, घड़ा होता है, लकड़ी को हर कोई काट सकता है मगर अग्नि को कोई नहीं काट सकता। ये दिया है ना, जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काटे, यानी कि बड़ी हुई लकड़ी को तो काटा जा सकता है मगर अग्नि को नहीं काटा जा सकता। हम्म, उसी प्रकार सब घाटे अंतर तू ही व्यापे धरे स्वरूप सोही। उसी, अब पहले इसी लाइन का मतलब हम आपको समझा रहे हैं, ये लाइन उन्होंने बोली तो है मगर इसके पीछे का तात्पर्य क्या है? इसके पीछे का तात्पर्य है कि उसी प्रकार इस ये शरीर जो है ये नश्वर है, इस शरीर को हर कोई मार या काट सकता है मगर इसके अंदर बसी हुई आत्मा को कोई मार नहीं सकता, कोई काट नहीं सकता है। अब फिर अब इसके आगे आते हैं, सब घटे अंतर तू ही व्यापक धरे स्वरूप सोई। उसी प्रकार सारी ही घटों में, क्या सारे घट, अब यहाँ पे घट का अर्थात मतलब है सभी शरीरों में, सभी मनुष्यों के शरीरों में, घट मतलब यहाँ पर है शरीर से, उसी प्रकार इन सभी के शरीरों में, सभी मनुष्यों के शरीर में तुम जो है समाये हुए, अर्थात ईश्वर जो है समाये हुए। कहते हैं ना हर जगह ईश्वर व्याप्त है, उसी तरह बोलते हैं कि जैसे घट मतलब अर्थात ईश्वर, मनुष्य के शरीर में भी ईश्वर का ही वास है। माया देख ही जगत लुभाना, कहे रे मन गरबाना। माया देख के अर्थात धन देख के जो है ना, ये धन जहां देख ही जगत लुभाना, माया देख कर जो है ये जग जो है उसके लालच में पड़ जाता है। ये जग पूरा उस पैसे के लालच में पड़ा हुआ है। और कहे नर गरबाना, और जिसके पास ये पैसा होता है उसको बहुत ही ज्यादा घमंड होता है, उसको बहुत ही ज्यादा घमंड होता है। निर्भय भया कछु नहीं व्यापे, कहे कबीर दीवाना। तो जो मनुष्य निर्भय हो जाता है, किस चीज से निर्भय हो जाता है? किसी भी चीज के खो जाने, दूर, दूर हो जाने। निर्भय का मतलब हमें कोई चीज का भय नहीं। अब हमारे पास अगर दौलत है, अगर हम उसको खो जाने का भी डर हमारे पास नहीं है, किसी भी चीज को खो जाने का डर अगर हमारे पास नहीं है, तो वो व्यक्ति जो है ना वही सफल है। और कबीर इसी तरह का दीवाना है। क्यों? अब कबीर को किसी भी तरीके का डर नहीं है। अच्छा, अब आप ये देख रहे होंगे कि ये जो पद हमारे सामने रखा गया है, इसमें जो है ना सब अलग-अलग लाइनों में अलग-अलग अर्थ व्याप्त है। वो इसलिए व्याप्त है क्योंकि उन्होंने ये चीजें अलग-अलग तरीके से कही थी, जिन्हें पिरो के एक तरीके में किया गया है, इसलिए अलग है। यहाँ पर जैसे दो लाइनें एक हैं, फिर दो लाइनें इसमें आ रही हैं, फिर दो लाइनें इसमें आ रही हैं, दो इसमें आ रही हैं, तो ये अलग-अलग तरीके से हैं जिसमें पिरो के एक साथ में इनको किया गया है। फिर से इनको एक बार हम आपको सिंपल लैंग्वेज में समझा देते हैं। तो कबीर जी कहते हैं कि हमने एक एक करके सभी, सभी को पहचान लिया, इस, इस जग में जितने हैं सभी को पहचान लिया है। कोई मन ईश्वर को दो कहता है, कोई तीन कहता है। ऐसे मनुष्य जो हैं वो नरक के प्रतिभागी हैं, जिन्होंने आपको नहीं पहचाना है। आपने एक ही पवन, एक ही पानी और एक ही ज्योति की गणना करी है, उन सभी से हमको एक ही समान सब कुछ प्राप्त होता है। और आपने एक कुम्हार की भांति, एक ही खाक गड़े सब भांडे, एक ही कोर समाना, और आपने एक कुम्हार की भांति हम सभी के शरीरों की रचना करी है, जिस प्रकार एक कुम्हार जो है वो मिट्टी के बर्तनों की रचना करता है। जैसे बाड़ी कांच के काटे अग्नि न काटे कोई, जिस प्रकार जो है लकड़ी से बनी हुई किसी भी वस्तु या लकड़ी को काटा जा सकता है, परंतु आ जो है अग्नि को नहीं काटा जा सकता। उसी प्रकार इस नश्वर शरीर को नष्ट किया जा सकता है, इसको मारा जा सकता है, तकलीफ पहुंचाई जा सकती, मगर इसकी आत्मा को कभी भी समाप्त या खत्म नहीं किया जा सकता है। सब घटी अंतर तू ही व्यापे, धरे स्वरूप समाना, स्वरूप सोई। तो उसी प्रकार इन सभी घटों में अर्थात इन सभी शरीरों में जो है वो आपका ही रूप समाया हुआ है। माया देख जगत लुभाना, कहे न नर गर्भाना। और पैसा देख के ये जग जो है वो लालची हो जाता है, और जिसके पास पैसा होता है वो अपने आप को बहुत घमंडी समझता है, घमंड करने लगता है। निर्भय भया कछु नहीं व्यापे, कहे कबीर दीवाना। तो कहते हैं कि जिस मनुष्य के पास किसी भी कोई भी चीज खोने का डर नहीं होता, अर्थात जो निर्भय हो जाता है वो व्यक्ति ही सफल होता है। और जो है कबीर वो इसी तरह का निर्भय व्यक्ति होकर दीवाना हो चुका है। किसमें दीवाना हो गया है? ईश्वर की भक्ति में दीवाना हो चुका है। तो इस तरीके से इसका हमने आपको लाइन वाइज अर्थ समझाया। अब इसका जो है हम पहले प्रसंग बताएंगे और फिर इसका भावार्थ बताएंगे। प्रस्तुत पद पाठ्य पुस्तक aroh भाग एक के संकलित निर्गुण परंपरा के सर्वश्रेष्ठ कवि कबीर के पदों से उद्धत है। इस पद में कबीर ने ए, एक ही परम तत्व की सत्ता को स्वीकार किया है, जिसकी पुष्टि वे कई उदाहरणों से करते हैं। मतलब सभी मनुष्यों को एक ही जो है वो मतलब ईश्वर को एक ही माना है। कबीर दास जी कहते हैं कि हमने तो जान लिया है कि ईश्वर एक ही है, इस तरह से मैंने ईश्वर के अद्वैत रूप को पहचान लिया है। हालांकि कुछ लोग ईश्वर को अलग-अलग बताते हैं, उनके लिए नरक की स्थिति है, क्योंकि वे वास्तविक वास्तविकता को नहीं पहचान पाते। वे आत्मा और परमात्मा को अलग-अलग मानते हैं। कवि ईश्वर की अद्वैतता का प्रमाण देते हुए कहता है कि संसार में एक ही हवा बहती है, एक ही जैसा पानी है और एक ही प्रकाश सब में समाया हुआ है। कुम्हार भी एक ही तरह की मिट्टी से बर्तन बनाता है, भले ही बर्तनों के आकार प्रकार अलग हो। तो यहाँ पर ईश्वर से ही है कि मतलब वो हम ही को बनाता है, चाहे सबके आकार प्रकार अलग हो। बढ़ई लकड़ी को काट सकता है परंतु आग को नहीं काट सकता। इसी प्रकार शरीर नष्ट हो सकता है परंतु उसमें व्याप्त आत्मा सदैव रहती है। परंपरा सॉरी परमात्मा हर एक के हृदय में समाया हुआ है, भले ही उसमें कोई भी रूप धारण किया हो। यानी कि संसार में जितने भी मनुष्य हैं उनमें जो है ईश्वर समाया हुआ है। यह संसार माया के जाल में फंसा हुआ है और वही संसार को लुभाता है, इसलिए मनुष्य को किसी भी बात को लेकर घमंड नहीं करना चाहिए। प्रस्तुत पद के अंत में कबीरदास कहते हैं कि जब मनुष्य निर्भय हो जाता है तो उसे कुछ नहीं सताता, तब उसे कोई तकलीफ नहीं रहती है।
कबीर भी अब निर्भय हो गया है तथा ईश्वर का दीवाना हो गया है। तो इस तरीके से प्रथम पद समाप्त हुआ। अब हमारे पास आता है हमारा दूसरा पद। दूसरा पद है, संतो देख जग बैराना, साच कहे तो मारन धावे, झूठ कहे झूठ जग पति पतियाना। नेमी देखा धर्मी देखा, प्रात करे असनाना। आत्म मारी पखाने पूजे, उसमें कुछ नहीं ज्ञाना। बहुतक देखे पीर औलिया, पढ़े किताब कुराना। कहे मुरीद तदबीर बतावे, उनमें ऊहे जो ज्ञाना। आसन मारी डिम्ब धरी बैठे, मन में बहुत गुमाना। पीपर पाथर पूजन लागे, तीरथ गर्भ भुलाना। टोपी पहने माला फेरिए, झाप छाप तिलक अनुमाना। साखी सबत गावत भूले, आत्म खबरी ना जाना। तो अब यहाँ पे भी वही बता रहे हैं कि ईश्वर की प्रार्थना को लेकर कि हम लोग बहुत तरह के डोग धर्म करते हैं, लेकिन अंदर बसे हुए ईश्वर को नहीं पहचान पाते। सभी मनुष्यों में, जैसे पहले पद में उन्होंने बोला, सभी मनुष्यों के अंदर जो है ईश्वर व्याप्त है। तो यहाँ पर देखेंगे हम, संतों देख जग बैराना, यानी कि साधु और संतों को देखकर जो लोग हैं वो पागल हो जाते हैं। मतलब उनका आशीर्वाद पाना, पूजा करना, अर्चना करना, ये सभी करने लगते हैं। उनको देखकर जो है सब उनके पीछे दीवाने हो जाते हैं। साच कहें तो मार, साच कहें तो मारन धावे, झूठ कहें जगपतियाना। अगर वो सच सच हर चीजों को बताने लगते हैं तो उनको मारने के लिए दौड़ते हैं, और अगर उन्हें झूठी झूठी बातें बताते हैं, उनके लाभ की बातें बताते हैं, तो वो उनको पूजते हैं। नेमी देखा धर्मी देखा, प्रात करे स्नाना। हमने ऐसे बहुत से लोग देखे हैं जो नेम धर्म करते हैं, मतलब अच्छे कार्य भी करते हैं, धर्म भी करते हैं, और सुबह सुबह उठ के जो है प्रातः सुबह उठ के जो है पूजा पाठ करके स्नान करके आसन लगाते हैं। आत्म मारी पखाने पूजे, उनमें कुछ नहीं ज्ञाना। जो व्यक्ति अपनी ही आत्मा को मार देता है, अपनी आत्मा को मार देता है, यानी अपने अंदर की अच्छी बातों को नहीं सुनता और पत्थर को पूजता है, ऐसे व्यक्ति के अंदर किसी भी प्रकार का ज्ञान नहीं है। बहुतत देखे पीर औलिया, पढ़े किताबें कुराना। हमने ऐसे बहुत से पीर औलिया देखे हैं जो क्या करते हैं, अपनी किताब और कुरान को पढ़ते रहते हैं। कहे मुरीद तदबीर बतावे, कहे मुरीद तदबीर बतावे, उनमें ऊहे जो ज्ञाना। और वो लोग क्या है, बहुत तरह तरह की तदबीरें बताते हैं। आपको अगर ये कष्ट है तो आप ये कर लीजिए, आपको कष्ट है तो ये कर लीजिए, बहुत तरह तरह की चीजें बताते हैं, लेकिन उनमें जरा भी चीज का ज्ञान नहीं होता है। तदबीरें बताते रहते हैं मगर किसी भी चीज का ज्ञान नहीं होता है।
आसन मारे डिम्ब धरे बैठे मन में बहुत गुमाना। सब आसन मार के लगा के बैठ जाते हैं और समाधियां तक ले लेते हैं और मन में जो है बहुत ही गुमान है कि हम सब कुछ जानते हैं, सब कुछ समझते हैं। पीपर पात पूजन लागे तीर्थ गर्भ भुलाना। और क्या करते हैं, पीपल पत्थर ये सब पेड़ों को पत्थर को सबको पूजते हैं और तीर्थ जाकर जो है अपने गर्भ को जो है भुलाते हैं कि हाँ हम इसी तीर्थ की यात्रा करके आए हैं, वो तीर्थ की यात्रा करके आए, इस तरीके से गर्भ दिखाते हैं, यानी कि घमंड दिखाते हैं अपना। टोपी पहनिए माला फेरिए छाप तिलक अनुमाना। और टोपी पहनते हैं, माला फेरते हैं, माथे पे तिलक लगाते हैं, मगर मन में जो है घमंड का वास होता है। साखे सबत गावत भूले आत्म खबरें ही न जाने। और जो है सब जगह क्या करते हैं, साखी सबत दोहे ईश्वर के सबके गाते फिरते हैं और अपनी आत्मा की खबर उनको नहीं होती। वो क्या आत्मा क्या कह रही है, आत्मा के अंदर की सच्चाई क्या है, उनके खुद के अंदर की उनको ज्ञान बिल्कुल नाम मात्र का भी नहीं होता है। हिंदू कहे मोहि राम प्यारा, तुर्क कहे रहीमाना। आपस में दो लरी लरी मुहे मरम न कोहू जाना। घर घर मंत्र देत फिरत हैं महिमा के अभिमाना। गुरु के सहित सिख सब बूढ़े अंत काल पछताना। कहे कबीर सुनो हो संतो ई सब भरम भुलाना। केतिक कहो कहा नहीं मैं मा, माने सहज सहजे सहज समाना। तो अब यहां पर क्या कह रहे हैं कि हिंदू, हिंदू जो है वो कहते हैं कि मुझे राम प्यारा है, तुर्क कहें रहीमाना, और मुसलमान कहते हैं कि मुझे रहीम प्यारा है। तो दोनों आपस में बोलते हैं ना कि मुझे राम प्यारा, मुझे रहीम प्यारा। आपस में दो लर लर मुंह है मर्म न कोहू जाना। और वो दोनों आपस में राम और रहीम के चक्कर में लड़ लड़ मरते हैं, लेकिन इन दोनों के धर्मों का मर्म क्या है ये कोई नहीं जानता। मर्म का मतलब कि इसके भीतर की जो अच्छी बातें हैं वो कोई भी जानने या समझने की कोशिश नहीं करता है। घर घर मंत्र देत फिरत हैं महिमा के अभिमाना। और हर घर में घूमते फिरते रहते हैं, मंत्र देते हैं, आपको ये कर लीजिए, आप वो उपाय कर लीजिए, ये कर लीजिए, हर हर तरह के तरीके बताते हुए लोगों को सुख प्राप्ति के तरह तरह के तरीके बताते फिरते हैं और अपनी महिमा का जो है अभिमान अपने मन के अंदर लेके घूमते हैं कि हम सब कुछ का ज्ञान रखते हैं। गुरु के सहित सिख न सिख सब बूढ़े अंत काल पछताना। और गुरु के साथ रहकर भी ये सब चीजें जो हैं नहीं, मतलब गुरु जो है ना, गुरु सहित सिख सब बूढ़े, यानी कि जो गुरु हैं वो ऐसे हैं और उनके जितने भी शिष्य हैं वो भी यही करते करते बुढ़ा जाते हैं।
अंत काल पछताना, और जब आखिरी समय आता है तब पछताते हैं कि हमने तो कुछ किया ही नहीं। मतलब किए करने का मतलब हमने पूरे पूर्ण काल में कोई भी अच्छा कर्म नहीं किया, तो अब हमें क्या प्राप्त होगा। कहें कबीर सुनो हो संतो ई सब मर्म भुलाना। अर्थात अब कबीर कहते हैं कि इस तरह के सारे भ्रमों को भुला दीजिए। कि मतलब आपको यहाँ पर सभी सा, सभी साधुओं से कहते हैं कि आप जो जगह जगह ये सब मंत्र देते फिरते हैं, साथ साथ आसन लगाते हैं, आप क्या कहते हैं समाधियां लगाते हैं, दूसरों को तरह तरह के उपाय तरीके बताते हैं, तो ये सब करना आप छोड़ दीजिए, इन सब में कोई भी प्राप्ति नहीं है। केतिक कहो कहा नहीं माने सहज सब सहज समाना। तो क्या कहते हैं, यहाँ पर जो है इस संसार में सभी जो है ना वो ईश्वर के ही लाल हैं, तो उन सभी को आप एक समान समझिए, आप भी अपने आप को उन्हीं के समान समझिए, आप जैसे हैं वैसे ही वे सब हैं। तो इस तरह का जो है अपने अंदर घमंड बिल्कुल भी मत रखिए। अब सबसे पहले इसका प्रसंग पढ़ते हैं। प्रस्तुत पद पाठ्य पुस्तक aroh भाग एक के संकलित निर्गुण परंपरा के सर्वश्रेष्ठ कवि कबीर के पदों से उद्धत है। इस पद को उन्होंने धर्म के नाम पर हो रहे बाह्य आडंबरों पर तीखा प्रहार किया है। मतलब जो धर्म के नाम पर जो बाहर दिखावे के तौर पे जो कुछ होता रहता है, बत्ती, पूजा, अर्चना, माला फेरना, टोपी पहनना, तिलक लगाना, तो बहुत तरीके के जो आडंबर होते रहते हैं, आडंबर मतलब दिखावे होते रहते हैं, उन सब के बारे में तीखा जो है वो बाण किया है कि ऐसा नहीं करना चाहिए। अब व्याख्या कैसी है, कबीर दास सज्जनों को संबोधित करते हुए कहते हैं, देखो ये संसार पागल हो गया है। जो व्यक्ति सच बातें बताता है उसे मारने के लिए दौड़ता है तथा जो झूठ बोलता है उस पर यह विश्वास करता है। कवि हिंदुओं के बारे में बताता है कि ऐसे लोग बहुत हैं जो नियमों का पालन करते हैं तथा धर्म के अनुसार अनुष्ठान आदि करते हैं। ये प्रातः उठ के स्नान करते हैं, अपनी आत्मा को मारकर पत्थरों को पूजते हैं। वे आत्मचिंतन नहीं करते, इन्हें अपने पर घमंड है, परंतु उन्होंने कुछ भी ज्ञान प्राप्त नहीं किया है। मुसलमानों के विषय में कबीर बताते हैं कि उन्होंने ऐसे अनेक पीर औलिया देखे हैं जो कुरान का नियमित पाठ करते हैं। वे अपने शिष्यों को तरह तरह के उपाय बताते हैं, जबकि ऐसे पाखंडी स्वयं खुदा के बारे में नहीं जानते। वे ढोंगी योगियों पर भी चोट करते हैं जो आसन लगाकर अहंकार धारण किए बैठे हैं और उनके मन में बहुत घमंड है। तो इसमें यहाँ पे आपको लाइन वाइज नहीं दिखाया, इन्होंने सम जो है इस पूरे उसमें क्या है उस चीज को लाइन से लगा कर बताया, एक दूसरे से जोड़ के बताया है। कबीर कहते हैं कि लोग पीपल पत्थर को पूजने लगे हैं, वे तीर्थ यात्रा आदि करके गर्व का अनुभव करते हैं, वे ईश्वर को भूल जाते हैं। कुछ लोग टोपी पहनते हैं, माला धारण करते हैं, माथे पर तिलक लगाते हैं तथा शरीर पर छापे बनाते हैं। वे साखी शब्द को गाना भूल गए हैं तथा अपनी आत्मा के रहस्य को नहीं जानते।
इन लोगों को सांसारिक जीवन पर घमंड है। हिंदू कहते हैं कि उन्हें राम प्यारा है और तुर्क रहीम को अपना बताते हैं। दोनों समूह ईश्वर की श्रेष्ठता के चक्कर में लड़ कर मर जाते हैं, परंतु किसी ने भी ईश्वर की सत्ता के रहस्य को नहीं जाना है। अब इसी पदों पर आधारित कुछ प्रश्न हमारी पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं, उनके उत्तरों को अब हम करेंगे। तो प्रश्न एक हमारा है, कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने क्या तर्क दिए हैं? कि मतलब ईश्वर एक है तो इसके समर्थन में क्या सारे तर्क दे रहे हैं कि नहीं एक ही है, इसका तर्क हमें बताना है। सब लोग बोलते हैं ना भाई, हिंदू बोलते हैं राम है, मुसलमान रहीम, तो सिख कुछ बोलते हैं, जैन कुछ हैं, बौद्ध कुछ है, सब अलग अलग तरीके से बोलते हैं। तो वही चीज है, मगर कबीर ने क्या बोला कि नहीं ईश्वर सिर्फ एक है। तो इसका कारण उन्होंने क्या बताया है? कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, सब इसके समर्थन में उन्होंने निम्नलिखित तर्क दिए हैं। क्या तर्क दिए हैं? कबीर के अनुसार जिस प्रकार विश्व में एक ही वायु और जल है, उसी प्रकार संपूर्ण संसार में एक ही परम ज्योति व्याप्त है। हम्म कि मतलब जब सभी कुछ एक है तो उसको जागृत करने वाला, सबको बनाने वाला भी तो एक ही होगा। सभी मानव एक ही मिट्टी से अर्थात ब्रह्म द्वारा निर्मित है, यानी कि ईश्वर ने ही सभी को निर्मित किया है। परमात्मा लकड़ी में अग्नि की तरह व्याप्त है, जिस तरह लकड़ी के अंदर अग्नि व्याप्त रहती है, उसी तरीके से परमात्मा भी मनुष्य के शरीर में उसी प्रकार से व्याप्त है। एक ही मिट्टी से सब बर्तन अर्थात सभी जीवों का निर्माण हुआ है, कि जिस तरीके से कुम्हार एक ही मिट्टी से सभी बर्तनों का निर्माण करता है, उसी तरह ईश्वर ने भी सभी मनुष्यों का निर्माण किया है। तो ये सारे तर्क जो हैं ये कबीर जी ने प्रस्तुत किए हैं कि ईश्वर एक है, इसको हम सब अलग-अलग करके ना कहें। दूसरा क्वेश्चन है, मानव शरीर का निर्माण किन पंच तत्वों से हुआ है? किन पांच तत्वों से मानव शरीर का निर्माण होता है? मानव शरीर का निर्माण अग्नि, वायु, जल, भू यानी पृथ्वी और आकाश पंच तत्वों से हुआ है। ये हम सभी जानते हैं कि पंच तत्वों से मनुष्य के शरीर का निर्माण होता है। यही पांच तत्व हैं जिनसे मनुष्य का शरीर बनता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, जैसे बाढ़ी काष्ठ की काटे अग्नि न काटे कोई, सब घटे अंतर तू ही व्यापक धरे स्वरूप सोही। इसके आधार पर बताइए कि कबीर की दृष्टि में ईश्वर का क्या स्वरूप है। मतलब इसका अर्थ हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि जिस प्रकार जो है लकड़ी के लकड़ी को जो है हर कोई मनुष्य काट सकता है, मगर उसके अंदर जो अग्नि समाई हुई है उसे कोई भी नहीं काट सकता, उसे कोई नहीं काट सकता, चाहे छोटे छोटे टुकड़े कर दीजिए लेकिन अग्नि उसके अंदर जली प्रज्वलित हो ही जाती है। सब घाटे अंतर तू ही व्यापक धरे स्वरूप सुना, उसी प्रकार इन सभी घटों यानी कि सभी मनुष्यों के अंदर आप ही तो एक व्याप्त हैं। तो ये चीज इसके आधार पर बताना है कि ईश्वर का क्या स्वरूप उन्होंने बताया है। प्रस्तुत पंक्तियां ज्ञान मार्गी शाखा शाखा के प्रतिनिधि कवि कबीर के पद से ली गई है। अब ज्ञान मार्गी शाखा क्यों बोला गया उनको? उन्होंने हमेशा ज्ञान का मार्ग सभी को दिखाया है कि ईश्वर ये नहीं है कि आप पत्थर पूजिए, आप तीर्थ करिए, इन सब में नहीं है। उन्होंने बोला क्या था कि अपने अंदर को पहचानिए, आपको ईश्वर मिल जाएगा। तो वही उन्होंने ज्ञान का मार्ग, इसलिए उनको ज्ञान मार्गी शाखा कहते हैं, मतलब ज्ञान देने वाली एक शाखा। कबीर की दृष्टि में ईश्वर का स्वरूप अविनाशी है, मतलब उसको मिटाया नहीं जा सकता है। कबीर दास की इन पंक्तियों को कहने का तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार लकड़ी में अग्नि निवास करती है, ठीक उसी प्रकार परमात्मा सभी जीवों के हृदय में आत्मा स्वरूप में व्याप्त है। आत्मा मतलब अपने अंदर व्याप्त है। ईश्वर सर्वव्यापक, अजर, अमर और अविनाशी है। बढ़ई लकड़ी को चीर सकता है, परंतु उस लकड़ी में निहित आग को नष्ट नहीं कर सकता। वैसे ही मनुष्य का शरीर भले नश्वर हो, परंतु शरीर में व्याप्त आत्मा अर्थात परमात्मा अमर है। इस प्रकार प्रस्तुत पद में आत्मा को परमात्मा का अंश बताकर अद्वैतवाद का प्रतिपादन किया गया है। काष्ठी काटे शब्दों में अनुप्रास अलंकार है। तो मतलब इसमें देखा गया है कि यहाँ पर अद्वितीय चीज को प्रस्तुत किया गया है। यहाँ पर बोला गया है कि ईश्वर एक ही है, वो अलग नहीं है। आपको अपने अंदर ही ईश्वर की खोज करनी होगी। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है? अपने आप को दीवाना वो क्यों कह रहा है? कबीर को अपने को दीवाना कहता है क्योंकि उनके अनुसार ईश्वर निर्गुण, निराकार, अजय, अमर और अविनाशी है और उन्होंने इस परमात्मा का आत्म साक्षात्कार कर लिया है। अब वे राग, द्वेष, अहंकार, मोह, माया से दूर होकर निर्भय हो चुके हैं। अतः ईश्वर के सच्चे भक्त होने के कारण दीवाने हैं। तो उन्होंने क्या बोला था कि जब हम किसी भी चीज का हमें भय नहीं रह जाता, मतलब हमें किसी चीज से जलन नहीं है, किसी चीज की चाह नहीं है, किसी से मोह नहीं है, कुछ नहीं है, जब हमें कोई भी और चीज नहीं बचेगी तो क्या हो जाएंगे, हम निर्भय हो जाएंगे। किसी भी चीज को खोने का डर हमारे अंदर नहीं रहेगा और जब डर नहीं रहता तो आदमी दीवाना हो जाता है, अर्थात ईश्वर के प्रेम में दीवाना हो जाता है। तो कबीर ऐसे ही हैं, उन्होंने ये सभी कुछ मोह माया राग द्वेष सब कुछ त्याग दिया है और अब क्या हो चुके हैं, वो निर्भय हो गए। अब उन्हें किसी चीज का डर नहीं है और अब वो दीवाने होकर सिर्फ प्रभु की ही जो है वो आराधना करते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कबीर ने ऐसा क्यों कहा कि संसार बैरा गया है? संसार जो है वो बौरा गया है। बौराना मतलब पागल हो गया है। तो उसका क्या उन्होंने बताया था कि जब कोई उनको सच बात बताता है तो वो उनको मारने दौड़ते हैं, और जब उसको झूठ झूठ बातें बताते हैं तो उनकी पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, उनका बड़ा मान सम्मान करते हैं। तो इन्हीं सब वजहों से जो है उन्होंने जग को बोला है कि ये बौरा गया अर्थात पागल हो गया। कबीरदास इस संसार को बौराया हुआ अर्थात पागलपन की स्थिति तक पहुंचा हुआ बताते हैं। उनका ऐसा मानना इसलिए क्योंकि संसार के लोग झूठी बातों पर तो विश्वास कर लेते हैं और सच कहने पर मारने के लिए दौड़ते हैं। ऐसे लोगों को सत्य और असत्य का ज्ञान नहीं है। कबीर दास जी के कहने का तात्पर्य यह है कि संसार के लोग बाह्य आडंबरों में उलझे रहते हैं और ईश्वर के सच्चे स्वरूप को नहीं पहचानते। तो बाह्य आडंबरों का मतलब क्या है? जिसे हम दिखावा बोलते हैं, जिसको बोलते हैं ना दिखावा करना, कि अगर आप पूजा कर रहे हो तो उसका दिखावा क्यों आप कर लो, अकेले में कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि उस चीज का दिखावा किया जाए। तो वही उन्होंने बोला कि बाह्य आडंबर नहीं करने हैं आपको, जो भी करना है आप शांति से अपने आप करिए, दिखावों की तरफ बिल्कुल भी मत जाइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कबीर ने नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की किन कमियों की ओर संकेत किया है? तो उन्होंने बोला कि वो लोग क्या करते हैं, पत्थर को पूजते, पीपल को पूजते, इस तरीके से पूजन वाला कार्य करते हैं, वो अपने अंदर की चीजों को नहीं समझते हैं। तो क्या है, कबीर ने नियम और धर्म का पालन करने वालों की सबसे बड़ी कमी ईश्वर तत्व से कोसों दूर रहने को माना है। ऐसे लोग बाह्य आडंबर जैसे पत्थर पूजा, तीर्थ व्रत करना, नमाज पढ़ना, छापा तिलक लगाना आदि में उलझे रहते हैं और सच्चे धर्म और वास्तविकता से कोसों दूर हो जाते हैं। तो इन सब चीजों में बाह्य आडंबर उलझे रहते हैं और जो सही चीज है जिसको समझना चाहिए, मानना चाहिए, उन सबसे बहुत ही दूर हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है? अज्ञानी गुरु को बताया था ना, ऐसे गुरु जो हैं वो शिष्यों को भी वैसा ही ज्ञान दे रहे थे कि पद में आया था, तो वही ऐसे गुरु क्या होता है, वो शिष्य भी वैसे ही बन जाते हैं, अज्ञानी, पाखंडी, ठीक है। तो यही हाल शिष्यों का होता है। अज्ञानी गुरु माया, अहंकार, धार्मिक पाखंडों और बाह्य आडंबरों में विश्वास रखते हैं और इसी प्रकार की शिक्षा वे अपने शिष्यों को दे देते हैं। इसी कारण ऐसे गुरुओं की शरण में जाने से शिष्य सही ज्ञान नहीं प्राप्त कर पाते और अंधकार के गर्त में डूबते चले जाते हैं। मतलब सच्चाई क्या है वो नहीं समझ पाते और अंत तक ही ऐसी जगह पर चले जाते हैं जहां उसका कोई मतलब ही नहीं रहता।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, बाह्य आडंबरों की अपेक्षा स्वयं यानी कि आत्म को पहचानने की बात किन पंक्तियों में कही गई है, उन्हें अपने शब्दों में लिखिए। जहां पर बोला गया है कि बाह्य आडंबरों को छोड़ दीजिए और अपने अंतरात्मा को पहचानिए, ऐसी पंक्तियां आपको पदों में से खोज के लिखनी है। तो क्या है, बाह्य आडंबरों की अपेक्षा स्वयं यानी आत्म को पहचानने की बात निम्नलिखित पंक्तियों में कही गई है। टोपी पहिरिए माला पहिरिए छाप तिलक अनुमाना, साखी सबत गाबत बूले हे आत्म खबरे ही न जाना। तो इसका मतलब क्या है, इन पंक्तियों का भाव यह है कि हिंदू और मुसलमान दोनों धर्मों के लोग बाह्य आडंबर में उलझे रहते हैं। कोई टोपी पहनता है, कोई तिलक लगाता है और अपने अपने अहंकार का प्रदर्शन करते हैं। वे साखी शब्द गाकर अपने आत्मस्वरूप को ही भूल जाते हैं। यानी कि वो हल साखियां शब्द गाते रहते हैं, लेकिन अपने अंदर की चीजों को वो जान और समझ नहीं पाते। तो इस तरीके से यहाँ पर कबीर जी के सभी प्रश्न उत्तरों को हमने यहाँ पर समझाया आपको, उनके पदों को। लेकिन इसके अलावा भी पदों पे आधारित बहुत से प्रश्न उत्तर आपके सामने प्रस्तुत किए जा सकते हैं, इसलिए पदों की जो व्याख्या हमने कराई थी उसे सावधानी पूर्वक देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि जब एक बार आप पद समझ लेंगे तो कोई भी प्रश्न अगर आपसे किया जाए तो उसे आप इजीली बना सकते हैं। तो ये पाठ यहीं खत्म किया। Thank you, bye bye.